नमस्कार प्यारे प्यारे बच्चों, मैं निपुण मित्तल आपका स्वागत करता हूं आपकी इस क्लास में, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से वाले पार्ट के, alternating current के। तो ध्यान रखें, alternating current से दो से तीन सवाल आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं, इसीलिए बहुत ध्यान से इस वाले चैप्टर को देखना, इसको पढ़ना भी बहुत ध्यान से, एंड में जिन चैप्टर्स को रिवीजन करते हैं उसके अंदर रखना। आपके लिए मैराथन वगैरह सब इस वाले चैप्टर की करा दी गई है पहले, तो बहुत ध्यान से उन वाली मैराथन वगैरह को देख लें जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो आइए देखते हैं कैसे alternating current वाला जो पार्ट है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होता है और इसके अंदर से क्या-क्या पार्ट आपके पूछे जाते हैं। तो एसी की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो देखो सबसे पहले तो बहुत आसान है। अगर आपको फेजर सही से बनाना आता है, अगर आपको ग्राफ ढंग से खींचने आते हैं, आपको याद रहता है कौन आगे रहता है कौन पीछे रहता है, करंट की इक्वेशन लिखने में आपको कोई दिक्कत नहीं आती, ईएमएफ दिया हुआ है, तो ये चैप्टर बड़ा आसान हो गया। ठीक है, alternating current के दो से तीन सवाल फिर बोल रहा हूँ बहुत आसानी से पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। तो alternating current में सबसे पहले तो आपको टाइप्स ऑफ सर्किट्स के अंदर सारे सर्किट्स आने चाहिए। जब हम टाइप्स ऑफ सर्किट्स पढ़ते हैं तो इसके अंदर बेटा जो प्योर सर्किट्स हैं वो और जो मिक्स सर्किट्स हैं वो, दोनों ही तरह के सर्किट्स आपको आने चाहिए। मतलब आर एल सी अलग अलग, R C R L, L C R, ये सारे के सारे सर्किट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। खास करके अगर मिक्स सर्किट्स में बात करूं तो इनकी आदत है आर एल सी सर्किट का एक सवाल देने की, इनको बहुत पसंद है। तो आर एल सी सर्किट के सवाल बहुत अच्छे से देख कर जाना, जिसमें पोटेंशियल ड्रॉप वगैरह नहीं देते थे, तो फेजर बनाना और पोटेंशियल ड्रॉप के क्वेश्चन देना, जिसके अंदर आपसे जेड के बारे में पूछ लिया जाएगा, नेट ईएमएफ के बारे में पूछ लिया जाएगा। हो सकता है करंट की इक्वेशन तो ना पूछें पर ईएमएफ नेट पूछ लेंगे, सर्किट कैसा बिहेव कर रहा है, इंडक्टिव बिहेव कर रहा है कि कैपेसिटिव बिहेव कर रहा है, ये आपसे पूछ लेंगे। तो ऐसे जितने भी सवाल होते हैं ना जिसमें आपका इंडक्टर भी लगा है, कैपेसिटर भी लगा है, रेजिस्टर भी लगा है, इनके अक्रॉस है ना एक alternating current का सोर्स लगा है, ठीक है, इसके अक्रॉस ड्रॉप आपको वीएल दे दिया, इसके अक्रॉस वीसी दे दिया, इसके अक्रॉस वीआर दे दिया, वी नेट पूछ लिया, जेड पूछ लिया, under the condition of resonance पूछ लिया। तो इसीलिए रेजोनेंस कंडीशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, है ना। रेजोनेंस कंडीशन के अंदर resonant frequency, resonant angular frequency, इन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, उसके जो फॉर्मूले हैं उनका बहुत ध्यान रखना पड़ता है, तो बहुत ध्यान से रेजोनेंस कंडीशन, ठीक है। और इसी के अंदर जैसा कि अभी साल भर पहले ही इन्होंने किया था, हाफ पावर फ्रीक्वेंसी के ऊपर सवाल पूछा था, तो भाई हाफ पावर फ्रीक्वेंसी को एक बार देख जाना अपनी तरफ से।
ठीक है, है ना भाई, इसको जरूर से देख जाना। साथ ही ट्रांसफार्मर वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट के ऊपर जल्दी से जो सिंपल फॉर्मूला है ना भाई, सिंपल वाला फॉर्मूला जिसके अंदर हम लोग जो टर्न्स का रेशो है वो देखते हैं, स्टेप अप है स्टेप डाउन है ये देखते हैं, करंट का रेशो देखते हैं, तो टर्न रेशो करंट रेशो, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता है तो बहुत भारी समस्या है, है ना। देयर आर मेनी चांसेस कि इस चैप्टर से इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो पावर के बारे में एकदम ध्यान रखेंगे, average power and power factor. Current का इस तरह से ध्यान रखेंगे कि अगर कुछ दिया हुआ है, करंट अगर सिंपली करंट लिखा हुआ है तो आरएमएस होता है, वोल्टेज अगर सिंपली वोल्टेज दिया हुआ है तो आरएमएस होता है। इन सब चीजों का बहुत ध्यान रखना है। मेंशन्ड है कि पीक लेना है तो उसको पीक वोल्टेज मान के चलना है। तो करंट के अंदर leading lagging, lag, leading current किसमें होता है, लैगिंग करंट किसमें होता है, साथ में किसमें चलता है, बिल्कुल फेज में किसके चलता है, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। अगर ये सब चीजें नहीं पता तो बहुत भारी प्रॉब्लम में फंस जाओगे। ये चैप्टर तभी सॉल्व होगा, नहीं तो होगा नहीं इसका सवाल। तो इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं आपको कि फेजर बनाना आना चाहिए, ठीक है। तो लीडिंग लैगिंग ये सब चीजें समझोगे तभी कर पाओगे। तो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से देख कर जाना, दो से तीन सवाल पक्के हैं और इनको अच्छा भी बहुत लगता है ये चैप्टर क्योंकि आसान होता है। तो आप लोग भी पढ़ के जाएंगे तो आपको भी आसान लगेगा, ठीक है। तो दीज आर द स्टफ जो यहाँ से आप लोगों को आना चाहिए ट्रांसफार्मर वाले, मतलब alternating current वाले चैप्टर से। ट्रांसफार्मर वाला चैप्टर कहते हैं इससे कई लोग, तो ये alternating current जो चैप्टर है उससे ये पोर्शन अगर आपको आएगा तो मैं बता रहा हूँ कि इसका सवाल गलत होने की पॉसिबिलिटी असल में बहुत कम होती है। तो इसीलिए ढंग से पढ़ के जाओ। चोक कॉइल वोक कॉइल होती है, एल और आर का कॉम्बिनेशन है, एल और सी के कॉम्बिनेशन होते हैं, तो इन सब चीज़ों को समझते हुए अगर हम लोग पढ़ते हैं तो हमें कोई दिक्कत आती ही नहीं है। पावर फैक्टर निकाल लो, ये कर लो, वो कर लो, पावर की वैल्यू क्या होती है, आरएमएस पावर क्या होती है, पीक पावर क्या होती है, सारी चीज़ें आपको मैराथन वगैरह के अंदर सब जगह बताई गई हैं। आशा करूंगा कि आप लोग भी उस वाली चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़ के जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास के अंदर, जिसमें अगले सेशन में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, एक नए चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं। ऐसे ही सेशंस आपके लिए आपके एग्जाम से पहले लाता रहूंगा, जिससे आपको पता लगे कि इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें देख जाएं। नोट्स को ढंग से पढ़ के जाना है, बहुत अच्छे से देख कर जाना है, जिससे हमें कोई नुकसान ना हो। और सबसे अनइम्पॉर्टेंट चीज़ ही इस समय सबसे इंपॉर्टेंट सी लगने लग जाती है, इसलिए ढंग से सारी चीज़ों को कवर अप करके जाए, ठीक है। Till then bye bye, see you, take care, sayonara and जय हिंद।